So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NHPC लिमिटेड की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूं उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पर आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर कर लेना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। NHPC लिमिटेड की अगर हम बात करें तो मॉर्निंग में एक गैप डाउन देखने को मिला। गैप डाउन के पीछे का रीज़न सीधा सा था, क्योंकि आज इंडियन मार्केट की अगर बात करें तो इंडियन मार्केट भी टोटली डाउन नजर आया। गिरावट के पीछे का कारण यहाँ पर यूएस का इन्फ्लेशन डाटा कल अनाउंस किया गया है, जिसकी वजह से यूएस मार्केट टोटली रेड नजर आया। इसी वजह से इंडियन मार्केट भी डाउन रहा और इसी चक्कर में यहाँ पर जो शेयर्स रहे हैं पीएसयू स्टॉक्स में भी बड़े फॉल्स देखने को मिले और NHPC में भी एक गैप डाउन हमें देखने को मिला। उसके बाद अगर देखें मॉर्निंग में नौ पंद्रह से लेके, नौ पंद्रह से लेके अगर बात कर लें दस बजकर तीस मिनट तक की, तो ये तीन रुपये दस पैसे के अराउंड तक के रिटर्न दे गया। यहाँ पर कुछ ही टाइम में अच्छे रिटर्न दिया, फिर उसके बाद यहाँ पर गिरावट रही, लगभग दो रुपये के अराउंड गिर गया। फिर यहाँ पर एक बजकर पैंतीस मिनट के बाद अगेन एक बढ़त रही और अगेन रिटर्न दे दिया। ओवरऑल यहाँ पर अगर आप देखोगे NHPC में 89.45 रुपीज़ के अराउंड तक की क्लोजिंग आज नजर आई है। तीन रुपये पैंसठ पैसे के अराउंड अगर आप देखोगे तो स्टॉक में अच्छे रिटर्न्स देखने को मिले हैं 4.25% के बिहाफ पर। तो ये बड़ी चीज़ हमें देखने को यहाँ पर मिल रही है। साथ ही अगर बात कर ले लास्ट फाइव डेज़ की, तो लास्ट फाइव डेज़ में स्टॉक काफ़ी हद तक गिर गया है। वही अगर आप देखोगे तो खास गिरावट 8 फरवरी के बाद नजर आई, लगभग इक्कीस रुपये तक की गिरावट रही, बट 13 फरवरी के बाद स्टॉक ने आठ रुपये तक की रिकवरी अभी बता दी है और आगे हमें पूरी उम्मीद है कि ये रिकवरी जल्द ही हो जाएगी और स्टॉक फिर से स्टेबल हो जाएगा। एक महीने में भी अगर देखें काफ़ी पंप एंड डंप देखने को में मिले हैं। छः महीने की बात करें तो छः महीने में भी उनचालीस रुपये के राउंड तक की बढ़त देखने को मिलती है। तो ऐसे कुछ यहाँ पर आप देख सकते हो, ऐसे कुछ रिटर्न्स देखने को मिले। और वही अगर बात कर ली जाए तो यहाँ पे पीएम मोदी की ओर से भी एक बड़ी अनाउंसमेंट की गई। पीएम मोदी की ओर से यहाँ पर मुफ्त बिजली योजना का अनाउंसमेंट किया गया और 300 यूनिट यहाँ पर दी जाएगी। पचहत्तर हज़ार करोड़ का एक बड़ा इन्वेस्टमेंट है पावर सेक्टर के लिए, एक काफ़ी बड़ी चीज़ सामने आ रही है। तो पावर सेक्टर में एक बड़ी न्यूज़ है और यहाँ पर अगर देखें तो सोलार सेक्टर को एक बूस्ट करने के चक्कर में है इलेक्शन के पहले, तो एक करोड़ हाउस होल्ड को यहाँ पर दिया जाएगा सोलार रूफटॉप। और वही अगर देखें इससे हमें पता चल जाता है कि गवर्नमेंट पावर सेक्टर में किस तरीके से आगे बढ़ रही है, पावर सेक्टर को किस तरीके से ये सीरियसली ले रहे हैं। और यहाँ पर NHPC की अगर बात कर ले तो हाइड्रो पावर में एक बड़ी कंपनी है, तो वहाँ पर भी कई बड़े अनाउंसमेंट हमें चुनाव से पहले होते हुए नजर आ सकते हैं। तो एक बड़ी चीज़ हमें देखने को आने वाले टाइम में मिल सकती है। यहाँ पर अगर बात की जाए तो वॉल्यूम किस तरीके से आज काम किया है और क्या वॉल्यूम रहा है, तो आप देख सकते हो स्टॉक में आज 28 करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू नजर आया। 28 करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिल जाता है। और साथ ही अगर बात कर ले 44 करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें यस्टरडे देखने को मिला। ओवरऑल वॉल्यूम की अगर बात की जाए तो ओवरऑल वॉल्यूम की अगर बात करें तो यहाँ पर दो ही दिनों के अंदर अंदर यहाँ पर 70 करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हम देख सकते हैं। तो एक बड़ी चीज़ है। वही अगर बात करी जाए तो नेट सेल्स कल हमने बात की थी, डाउन रही है। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों की अगर बात कर ले तो 89% लोग हैं जो स्टॉक में यहाँ पर बाय करने के लिए कहते हैं, 11% लोग हैं जो स्टॉक में यहाँ पर सेल करने के लिए कहते हैं। ओवरऑल जो यहाँ पर नेगेटिव पॉइंट्स देखने को हमें मिल रहे थे, कल भी मैंने बताया था, भले ही नेगेटिव पॉइंट्स हैं पर एक बार शेयर कुछ लेवल्स ब्रेक कर दे तो स्टॉक में काफ़ी लोग पॉजिटिव हो सकते हैं। एग्जैक्टली वो चीज़ हमने यहाँ पर देखी भी। 89% लोग पॉजिटिव यहाँ पर हो गए, 11% लोग अभी भी यहाँ पर सेल करने के लिए कहते हैं, नेगेटिव नज़र आते हैं। डिविडेंड की बात करी जाए तो ये एक रुपये चालीस पैसे के अराउंड आप देख सकते हो, एक रुपये चालीस पैसे के अराउंड तक का डिविडेंड कंपनी दे रही है। और 22 फरवरी 2024 इसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट डेट रहेगा। 22 फरवरी आपको याद रखना है, 22 फरवरी से पहले अगर आप बाय करते हो तभी आपको इसका बेनिफिट मिलेगा। और एक रुपये चालीस पैसे के अराउंड तक का एक तगड़ा डिविडेंड आपको कंपनी दे रही है। तो यहाँ पर अगर देखें, कंपनी हमेशा से ही फरवरी में डिविडेंड देती आई है, हमने ये चीज़ें पहले भी डिस्कस की है। बारी आती है इसके लेवल्स को देखने की, लेवल्स किस तरीके से काम कर रहे हैं और हमें किन पॉइंट्स के ऊपर फोकस करना चाहिए। तो एग्जैक्टली कल जो पॉइंट हमने डिस्कस किए थे, एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न के बारे में हमने डिस्कशन किया था, उसी फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न के हिसाब से यहाँ पर देखोगे काफ़ी अच्छे ब्रेकआउट्स हमें मिले हैं। तो बिल्कुल यहाँ पर आप देखो तो शेयर में हमने पहले ही ये चीज़ कंफर्म कर दी थी कि स्टॉक में ऊपर के जो रेंज है वहाँ से मल्टीपल टाइम्स रिजेक्शन ले रहा है। डाउन साइड की ओर से 79 का लेवल था, ये लेवल एक आईएमपी सपोर्ट का काम कर रहा था, एक आईएमपी सपोर्ट था ये, और इस पर्टिकुलर रेंज पे सपोर्ट लिया इसने, सपोर्ट लेने के बाद ऊपर गया। इस पर्टिकुलर रेंज से अगर देखें तो रेजिस्टेंस इसने फेस किया, यहाँ से रेजिस्टेंस फेस किया, यहाँ से रेजिस्टेंस फेस किया और अगेन यहाँ से। तो एक head and shoulder type pattern तो यहाँ पर कल इसने बना ही दिया था, एक head and shoulder type pattern बना ही दिया था। तो यहाँ पर हमने बोला था कि इस head and shoulder type pattern का अगर ब्रेकआउट मिलता है तो स्टॉक में एक अच्छी रैली हमें देखने को मिल सकती है। डाउन साइड की ओर अगर इसे आना हो तो इस लेवल को ब्रेक करना होगा, क्योंकि इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन पे ये सपोर्ट ले चुका है और ये ट्रेड लाइन हमें पहले से ही काफ़ी हद तक आईएमपी रही है, मैंने पहले भी आपको कई बार ये बताया है। एग्जैक्टली इसने आज यहीं पर यहाँ पर ओपन हुआ है, सपोर्ट लेने के बाद ऊपर गया, फिर इस पर्टिकुलर लेवल पे सस्टेन किया और यहाँ पर इस inverted head and shoulder type pattern का ब्रेकआउट यहाँ पर दे दिया। तो रिटर्न्स की अगर बात कर रहे हैं तो रिटर्न्स बिल्कुल यहाँ पर आप देखोगे एक इंपॉर्टेंट लेवल के अराउंड रुक गया है, जो लेवल हमने कल भी डिस्कस किया था कि एक इंपॉर्टेंट लेवल ये रहेगा, इंपॉर्टेंट रेंज ये रहेगी, इस रेंज के ऊपर आपको फोकस करना चाहिए। क्योंकि इस पर्टिकुलर रेंज से अगर आप देखोगे 30 मिनट के टाइम फ्रेम पर मैं आपको बताता हूँ कि इस पर्टिकुलर रेंज से पहले हमने यहाँ से रेजिस्टेंस फेस किया है, फिर अगेन यहाँ से रेजिस्टेंस फेस किया और अगेन शेयर यहाँ पर आ रहा है।
तो ये तो टारगेट था हमारा, ये तो अचीव हो गया। फिर अगर ये लेवल ब्रेक कर देता है तो स्टॉक में और एक अच्छी तेजी आएगी, बट वही अगर इस लेवल को ब्रेक नहीं कर पाता है तो स्टॉक में यहाँ से एक फॉल भी देखने को मिल सकता है। तो इस पॉइंट के ऊपर भी आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर अगर गिरावट आती है तो आप एसएल कैसे प्लान कर सकते हो, तो यहाँ पर इस पर्टिकुलर रेंज के बारे में आपको ध्यान देना है। इस पर्टिकुलर रेंज के ऊपर आपको फोकस करना है। यहाँ पर इस रेंज के ऊपर एक अच्छा सपोर्ट है, यहाँ पर सपोर्ट है, यहाँ पर सपोर्ट है, अगेन यहाँ से सपोर्ट लिया, तो इस रेंज के ऊपर आपको फोकस यहाँ पर करना चाहिए, ठीक है। और डाउन साइड की ओर से जो लेवल्स थे वो तो हमने पहले डिस्कस किए ही है। यहाँ पर हमने पहले भी डिस्कशन किया था कि इस लेवल पे स्टॉक ने पहले सपोर्ट लिया है, इस रेंज से गिरा है, यानी इस रेंज का ब्रेकआउट होना जरूरी है। इस रेंज पे सपोर्ट लेगा है, एग्जैक्टली सपोर्ट लिया। फिर इस रेंज के बारे में बात की, इस रेंज पर भी ये होल्ड कर चुका है तो उस रेंज को भी ब्रेक किया। फिर अभी अगर देखिए इस पर्टिकुलर लेवल के अराउंड ये ट्रेड कर रहा है, बट हमें इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन के ऊपर फोकस करना है। ये ट्रेड लाइन अगर यहाँ पर ब्रेक कर देता है तो आने वाले टाइम में और एक अच्छी रैली आएगी, वरना यहाँ से रिजेक्शन लेके अगेन ये डाउन साइड की ओर आ सकता है। बट डाउन साइड की ओर से भी आपको नेगेटिव तभी रहना है जब ये डाउन साइड की ओर से जो ट्रेड लाइन हमने बनाई हुई है, एक मिनट, ये जो ट्रेड लाइन हमने बनाई हुई है इस ट्रेड लाइन के ब्रेकडाउन पर ही आपको नेगेटिव होना है, तब तक आप इसमें पॉजिटिव रह सकते हो। तो कल आपको वेट करना है ब्रेकआउट का। सपोर्ट यहाँ पर ले लिया है, ब्रेकआउट अगर मिलता है तो स्टॉक में यहाँ से एक अच्छी रैली देखने को मिल सकती है, तो इस पॉइंट के ऊपर फोकस रखो। नेक्स्ट स्टॉक का नाम है Reliance Industries Limited. Reliance Industries Limited की बात करें 2963.60 रुपीज़ के अराउंड तक की क्लोजिंग है। वही अगर बात कर ले 33.40 रुपीज़ के अराउंड तक शेयर अगर आप देखोगे तो रिटर्न देता हुआ नजर आया। काफ़ी बड़ा दिन है आज रिलायंस के लिए, क्योंकि 20 लाख करोड़ के मार्केट कैप को ये टच कर चुका है। 20 लाख करोड़ का मार्केट कैप ये टच कर चुका है। और वही अगर देखें इसका हैवी वेट काफ़ी तगड़ा है और टॉप वैल्यूबल कंपनी है बन गई है, तो एक बड़ी चीज़ नज़र आती है। तो रिलायंस में तो आज बिल्कुल तेज़ी देखने को मिली और यहाँ पर आप देख सकते हो Reliance Industries become forty ninth most valuable company, तो ये बड़ी चीज़ है। फोर्टी नाइन्थ वैल्यूबल कंपनी ये बन गई है और ये यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो 20.05 लाख करोड़ के अराउंड तक का मार्केट कैप है, जो काफ़ी बड़े नंबर्स नज़र आते हैं। तो यहाँ पर एक बड़ा मार्केट लीडर रिलायंस धीरे धीरे बन रहा है। हालांकि मार्केट लीडर है, बट एक बड़े लेवल पे मार्केट लीडर बनने की पूरी कोशिश यहाँ पर रिलायंस की ओर से हो रही है। तो ओवरऑल काफ़ी कुछ बातें हमने कर ली है इन पर्टिकुलर शेयर को लेकर इस वीडियो में। तो I hope video आपको हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो इनका एनालिसिस कर लो। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में।